भूमि, मृदा, जल, प्राकृतिक वनस्पति, वन्य जीवन। भूमि, मृदा, जल, प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवन।
भूमि। भूमि सबसे महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधन है। पृथ्वी के कुल क्षेत्रफल का लगभग 30 प्रतिशत भाग भूमि है। इस भूमि का सारा भाग भी आवास योग्य नहीं है। भूमि और जलवायु के अलग-अलग लक्षणों के कारण विश्व के विभिन्न भागों में जनसंख्या का वितरण असमान पाया जाता है। उबड़-खाबड़ स्थल रूप, पर्वतों के तीव्र ढाल, जलाक्रांत संभावित निम्न क्षेत्र, मरुस्थलीय क्षेत्र एवं सघन वन क्षेत्र सामान्यतः विरल अथवा निर्जन है। उपजाऊ मैदानों और नदी घाटियों में कृषि के लिए उपयुक्त भूमि उपलब्ध होने के कारण सघन जनसंख्या पाई जाती है। भूमि उपयोग। जब भूमि का उपयोग कृषि, वानिकी, खनन, सड़कों और उद्योगों की स्थापना के लिए किया जाता है तो इसे भूमि उपयोग कहते हैं। भूमि का उपयोग स्थलाकृति, मृदा, जलवायु, खनिज और जल की उपलब्धता जैसे भौतिक कारकों द्वारा निर्धारित किया जाता है। जनसंख्या और प्रौद्योगिकी जैसे मानवीय कारक भी भूमि उपयोग के महत्वपूर्ण निर्धारक हैं। भूमि को निजी भूमि और सामुदायिक भूमि में बांटा जा सकता है। निजी भूमि व्यक्तियों के स्वामित्व में होती है।
जबकि सामुदायिक भूमि समुदाय के स्वामित्व में होती है। सामुदायिक भूमि का उपयोग समुदाय से संबंधित व्यक्तियों के लिए किया जाता है, जैसे चारा, फलों, नट और औषधीय बूटियों को एकत्रित करना। सामुदायिक भूमि को साझा संपत्ति संसाधन भी कहते हैं। जनसंख्या में वृद्धि के साथ भूमि की मांग बढ़ी है, लेकिन भूमि की उपलब्धता सीमित है। स्थान के अनुसार भूमि की गुणवत्ता में अंतर होता है। लोगों ने सामुदायिक भूमि पर व्यापारिक क्षेत्र बनाने, नगरीय क्षेत्रों में घर बनाने और ग्रामीण क्षेत्रों में योग्य भूमि का विस्तार करने के लिए अनधिकृत हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया है। वर्तमान भूमि उपयोग प्रतिरूप में व्यापक परिवर्तन हमारे समाज में सांस्कृतिक परिवर्तनों को दर्शाता है। वर्तमान समय में कृषि और निर्माण संबंधी गतिविधियों के प्रसार के कारण पर्यावरण के लिए प्रमुख खतरा है। भूमि संसाधन का संरक्षण बढ़ती जनसंख्या की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए वन भूमि और कृषि योग्य भूमि का बड़े पैमाने पर विनाश हुआ है। इससे भूमि संसाधन के समाप्त होने का डर पैदा हो गया है। इसलिए विनाश की वर्तमान दर को रोकने के लिए निम्न उपाय किए जाने चाहिए। वन रोपण, भूमि उद्धार, रासायनिक कीटनाशकों और उर्वरकों के अत्यधिक उपयोग तथा अतिचारण पर रोक आदि। मृदा पृथ्वी के धरातल पर दानेदार कणों के आवरण की पतली परत मृदा कहलाती है। किसी भी स्थान के मृदा का निर्धारण वहाँ के स्थल रूपों से होता है। मृदा का निर्माण अपक्षय की प्रक्रिया द्वारा चट्टानों से प्राप्त खनिजों और जैव पदार्थों से होता है। खनिजों और जैव पदार्थों का सही मिश्रण मृदा को उपजाऊ बनाता है। मृदा निर्माण के कारक, जनक शैल का स्वरूप और जलवायविक कारक मृदा निर्माण का प्रमुख कारक है। स्थलाकृति, जैव पदार्थों की भूमिका और मृदा निर्माण के संगठन में लगा समय मृदा निर्माण के अन्य कारक हैं। मृदा का निम्नीकरण और संरक्षण के उपाय। मृदा अपरदन और मृदा का क्षरण मृदा के लिए दो मुख्य खतरे हैं। मानवीय और प्राकृतिक दोनों ही कारकों से मृदा का निम्नीकरण हो सकता है। वनों का विनाश, अतिचारण, रासायनिक उर्वरक और कीटनाशकों का अत्यधिक उपयोग, वर्षा दोहन, भूस्खलन और बाढ़ मृदा के निम्नीकरण के लिए उत्तरदायी होते हैं। मृदा संरक्षण की कुछ प्रमुख विधियाँ इस प्रकार है। मल्च बनाना। इस विधि में पौधों के बीच बिना आवरण वाली भूमि को जैव पदार्थों से ढक दी जाती है, जिससे मृदा की आर्द्रता कायम रहती है। वेदिका फार्म। इसका निर्माण पहाड़ी क्षेत्रों में तीव्र ढालों पर किया जाता है। इससे पृष्ठीय प्रवाह और मृदा अपरदन कम हो जाता है और समतल सतह फ़सल उगाने के लिए उपलब्ध होती है। समोच्च रेखीय जुताई। पहाड़ी ढलानों पर समोच्च रेखाओं के समानांतर जुताई ढाल से नीचे बहते जल के लिए एक प्राकृतिक अवरोध का निर्माण करती है। रक्षक मेखलाएँ। तटिक और शुष्क प्रदेशों में पवन की गति को नियंत्रित कर मृदा आवरण को बचाने के लिए वृक्ष कतार में लगाए जाते हैं। समोच्च रेखीय रोधिकाएँ। पहाड़ी क्षेत्रों में पत्थरों, घास, मृदा आदि का उपयोग कर समोच्च रेखाओं पर रोधिकाओं का निर्माण किया जा सकता है। चट्टान बाँध। जल के प्रवाह को कम कर मृदा की क्षति को रोकने के लिए इसका निर्माण किया जाता है। बीज की फ़सल उगाना। वर्षा दोहन से मृदा को सुरक्षित रखने के लिए अलग-अलग समय पर भिन्न-भिन्न फ़सलें एकांतर कतारों में उगाई जाती हैं।
जल जल एक महत्वपूर्ण नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन है। पृथ्वी का तीन चौथाई भाग जल से ढका है, इसलिए इसे जल ग्रह भी कहा जाता है। आज से लगभग तीन दशमलव पाँच अरब वर्ष पहले जीवन की शुरुआत जल से ही हुई थी। आज भी महासागर पृथ्वी की सतह के दो तिहाई भाग पर फैले हुए हैं और विविध प्रकार के पौधों और जंतुओं को मदद करते हैं। महासागरों का जल खारा है और मानवीय उपयोग के लिए उपयुक्त नहीं है। अलवणीय जल केवल दो दशमलव सात प्रतिशत ही है। इसका लगभग सत्तर प्रतिशत भाग बर्फ़ की चादरों और हिमानियों के रूप में अंटार्कटिका, ग्रीनलैंड और पर्वतीय प्रदेशों में पाया जाता है। केवल एक प्रतिशत अलवणीय जल मानवीय उपयोग के लिए उपलब्ध है। यह भौम जल नदियों और झीलों में पृष्ठीय जल के रूप में तथा वायुमंडल में जल वाष्प के रूप में पाया जाता है। पृथ्वी पर जल की मात्रा को न तो घटाया जा सकता है और न ही बढ़ाया जा सकता है। यह वाष्पीकरण वर्षण प्रवाह की प्रक्रियाओं द्वारा महासागरों, वायु, भूमि और पुनः महासागरों में चक्रण द्वारा निरंतर गतिशील है और इसे जल चक्र कहते हैं। मनुष्य जल का उपयोग अपने दैनिक कार्यों, पीने तथा विभिन्न उत्पादन कार्यों में करता है। जल का उपयोग कृषि, उद्योगों तथा विद्युत उत्पादन करने में भी किया जाता है। जल स्रोतों के सूखने अथवा प्रदूषित होने के कारण अलवणीय जल की आपूर्ति में कमी आई है, जिसके प्रमुख कारण इस प्रकार हैं। बढ़ती जनसंख्या, भोजन और नकदी फ़सलों की बढ़ती मांग, बढ़ता शहरीकरण और बेहतर होता जीवन स्तर। जल उपलब्धता की समस्याएँ। विश्व के कई प्रदेशों में जल की कमी है। अफ्रीका का अधिकांश भाग, पश्चिमी एशिया, दक्षिणी एशिया, पश्चिमी संयुक्त राज्य अमेरिका, उत्तर पश्चिमी मैक्सिको।
दक्षिण अमेरिका के भाग और संपूर्ण ऑस्ट्रेलिया अलवणीय जल की आपूर्ति की कमी का सामना कर रहे हैं। ये क्षेत्र ऐसे जलवायु प्रदेशों में स्थित हैं जहाँ अक्सर सूखा पड़ता रहता है, जिससे जलाभाव की समस्या बनी रहती है। जल का अभाव मौसमी अथवा वार्षिक वर्षण में विविधता के परिणाम स्वरूप हो सकता है। जल के अति उपयोग और जल स्रोतों के प्रदूषण के कारण भी जल का अभाव हो सकता है। जल संसाधनों का संरक्षण। हालाँकि जल एक नवीकरणीय संसाधन है, फिर भी इसका अति उपयोग और प्रदूषण इसे उपयोग के लिए अनुपयुक्त बना देता है। बिना उपचारित या आंशिक रूप से उपचारित वाहित मल, कृषि रसायनों का जल में मिलना और जल स्रोतों में औद्योगिक कचरों का प्रवाह जल के प्रमुख प्रदूषक हैं। इनमें से अधिकांश रसायन अजैव निम्नकरणीय होने के कारण जल द्वारा मानव शरीर में पहुँच जाते हैं। इन प्रदूषकों को जल में छोड़ने से पहले उनका उपचार कर जल प्रदूषण को नियंत्रित किया जा सकता है। वन और अन्य वनस्पति आवरण धरातलीय प्रवाह को मंद कर भूमिगत जल की पुनः पूरित करते हैं। जल संग्रहण पृष्ठीय प्रवाह को बचाने की दूसरी विधि है। सिंचाई के लिए जल का उपयोग करते समय जल रिसाव को कम करने के लिए पक्के नहरों का निर्माण किया जाना चाहिए। रिसाव और वाष्पीकरण से होने वाली जल की बर्बादी को रोकने के लिए स्प्रिंकलरों से सिंचाई करना अधिक प्रभावी विधि है। वाष्पीकरण की अधिक दर वाले शुष्क प्रदेशों में सिंचाई की ड्रिप अथवा टपकन विधि बहुत उपयोगी होती है। संरक्षण की इन विधियों को अपनाकर बहुमूल्य जल संसाधन को संरक्षित किया जा सकता है। प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवन। स्थलमंडल, जलमंडल और वायुमंडल के बीच के संकरे क्षेत्र में जहाँ वनस्पति और जीव जंतु पाए जाते हैं, उसे जैव मंडल कहते हैं। जैव मंडल में सभी सजीव एक दूसरे से परस्पर संबंधित और एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं, जिसे पारितंत्र कहते हैं। वनस्पति और वन्य जीवन बहुमूल्य संसाधन है।
पौधे हमें इमारती लकड़ी देते हैं, प्राणियों को आश्रय देते हैं, ऑक्सीजन उत्पन्न करते हैं, जिससे हम सांस लेते हैं, फ़सलों को उगाने के लिए मृदा की रक्षा करते हैं, भूमिगत जल के संग्रह में सहायता करते हैं। वन्य जीवन के अंतर्गत जंतु, पक्षी, कीट एवं जलीय जीव आते हैं। इनसे हमें दूध, मांस, खाल, ऊन प्राप्त होता है। मधुमक्खी से शहद प्राप्त होता है। यह फूलों के परागण में मदद करता है और पारितंत्र में अपघटक के रूप में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। चिड़िया अपने भोजन के लिए कीटों पर निर्भर है और अपघटक के रूप में कार्य करती है। गिद्ध मृत जीव जंतुओं को खाकर अपरमार्जक का कार्य करता है और पर्यावरण का एक महत्वपूर्ण शोधक माना जाता है। छोटे बड़े सभी प्राणी पारितंत्र के संतुलन को बनाए रखने के लिए अनिवार्य है। प्राकृतिक वनस्पति का वितरण। किसी भी स्थान के वनस्पति मुख्य रूप से वहाँ के तापमान और वर्षा पर निर्भर करती है। विश्व की वनस्पति के मुख्य प्रकारों को चार वर्गों में रखा जाता है, जैसे वन, घास स्थल, गुल्म और टुंड्रा। भारी वर्षा वाले क्षेत्रों में विशाल वृक्ष उग सकते हैं। जैसे जैसे वर्षा की मात्रा कम होती जाती है वैसे वैसे वृक्षों का आकार और उनकी सघनता कम होती जाती है। सामान्य वर्षा वाले क्षेत्रों में छोटे आकार वाले वृक्ष घास उगती है, जिनसे विश्व के घास स्थलों का निर्माण होता है। कम वर्षा वाले शुष्क प्रदेशों में कटीली झाड़ियाँ एवं गुल्म उगते हैं। इन क्षेत्रों में पौधों की जड़ें गहरे होती हैं। वाष्पोत्सर्जन से होने वाली आर्द्रता की हानि को कम करने के लिए इन पेड़ों की पत्तियाँ कांटेदार और मोमी सतह वाली होती हैं। शीत ध्रुवीय प्रदेशों में मांस और लाइकेन वाली टुंड्रा वनस्पति मिलती है। वनों को उनकी पत्तियाँ गिराने के आधार पर सदाबहार वन और पर्णपाती वन के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। जिन वनों के वृक्ष वर्ष के किसी भी ऋतु में अपनी पत्तियाँ एक साथ नहीं गिराते हैं, उन्हें सदाहरित वन कहते हैं।
वे वन जिनके वृक्ष वाष्पोत्सर्जन से होने वाली हानि को रोकने के लिए किसी भी विशेष ऋतु में अपनी पत्तियाँ गिरा देते हैं, उन्हें पर्णपाती वन कहते हैं। अलग अलग अक्षांशों में इनके स्थिति के आधार पर पर्णपाती वनों को उष्णकटिबंधीय और शीतोष्ण कटिबंधीय में बांटा जाता है। बढ़ती जनसंख्या के भरण पोषण के लिए फ़सलों को उगाने के लिए वनों के विशाल क्षेत्रों से वृक्षों को काटा जा रहा है, जिसके कारण वनों का आवरण तेज़ी से समाप्त हो रहा है। अतः इस बहुमूल्य संसाधन के संरक्षण की तुरंत आवश्यकता है। प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवन का संरक्षण। पौधे जंतुओं को आश्रय प्रदान करते हैं एवं पारितंत्र को सुरक्षित रखते हैं। जलवायु में परिवर्तन और मानवीय हस्तक्षेप के कारण पौधों और जंतुओं के प्राकृतिक आवास नष्ट हो सकते हैं। पौधों और जंतुओं की बहुत सी जातियाँ असुरक्षित और संकटग्रस्त हैं और कुछ विलुप्त होने के कगार पर हैं। वनों का विनाश, मृदा अपरदन, निर्माण कार्य, दावानल और भूस्खलन के कारण प्राकृतिक संसाधन नष्ट हो रहे हैं। पशुओं के खाल, चमड़ा, नाखून, दांत, पंख और सींगों के एकत्र करने और गैर कानूनी व्यापार के लिए जंतुओं को अनाधिकृत रूप से मारा जाता है। चीता, शेर, हाथी, ब्लैक बक, मगरमच्छ, दरियाई घोड़ा, हिम तेंदुआ, शुतुरमुर्ग और मोर जैसे जीवों का संरक्षण जागरूकता बढ़ाकर किया जा सकता है। प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवन के संरक्षण के लिए राष्ट्रीय उद्यान वन्य जीव संकरी घाटियों, झीलों और आर्द्र भूमि का संरक्षण मूल्यवान संसाधनों को नष्ट होने से बचाने के लिए आवश्यक है। प्रजातियों की सापेक्ष संख्या को नियंत्रित कर पर्यावरण में संतुलन को बनाए रखा जा सकता है। विश्व के अनेक भागों में मनुष्य ने अपने क्रियाकलापों से अनेक प्रजातियों के प्राकृतिक आवासों में उथल-पुथल कर दिया है। अनेक पक्षियों और जीव जंतुओं के अंधाधुंध शिकार के कारण या तो वे विलुप्त हो गए हैं या विलुप्त होने के कगार पर हैं। जीवों के संरक्षण के लिए प्रादेशिक और सामुदायिक स्तर पर सामाजिक वानिकी एवं वन महोत्सव जैसे कार्यक्रमों के माध्यम से लोगों को जागरूक किया जाना चाहिए। स्कूल के बच्चों को पशु पक्षी देखने और प्राकृतिक कैंपों में जाने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, ताकि वे विविध जातियों के निवास का अवलोकन कर सकें। बहुत से देशों में पशु पक्षियों का शिकार करना, उनके अंगों का व्यापार करना गैर कानूनी है। भारत से शेर, चीता, हिरण, भारतीय सारंग और मोर के मारने पर प्रतिबंध लगाया गया है। एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था C I T E S the Convention of International Trade in Endangered Species और वाइल्ड फौना एंड फ्लोरा ने प्राणियों, पक्षियों की अनेक जातियों की सूची तैयार की है। इसी सूची में दिए गए सभी पक्षियों और प्राणियों के शिकार और व्यापार पर प्रतिबंध लगाए गए हैं। पौधों और प्राणियों का संरक्षण प्रत्येक नागरिक का नैतिक कर्तव्य है।